नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस कार्यक्रम khelgrahonka में। हम बात करें rashiphal August 2019 की। ये मासिक rashiphal आपकी जिज्ञासाओं, आपके सजेशन, आपके कमेंट, आपके कंटेंट जानने की इच्छा के अनुरूप हमने तैयार करके प्रस्तुत कर रहे हैं। आप ये प्रोग्राम देखने के बाद में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, आपने जो सुझाव दिए उसके अनुरूप ये प्रोग्राम बन पाया या नहीं बन पाया, और आप और क्या जानना चाहते हैं और किस विषय में जानना चाहते हैं, ताकि हम प्रयास करके आपके सुझावों पर अमल कर सकें। आइए बात कर रहे हैं mithun राशि की। तो राशि का अधिपति बुध ही अपनी राशि से सेकंड हाउस में धन स्थान में है, लेकिन अफसोस कि वो शत्रु राशि में है। मंगल, शुक्र, बुध और सूर्य चारों ही ग्रह आपकी kundali के धन स्थान में है। बुध और शुक्र एक साथ में होना अपने आप में धन के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। अर्थात बुध kundali में लग्न का अधिपति होकर के अपने से धन स्थान में बैठा हुआ है। और शुक्र की बात करेंगे तो शुक्र ट्वेल्थ हाउस और फिफ्थ हाउस का लॉर्ड होकर के धन से संबंध जोड़ रहा है। अब सबसे पहले धन की स्थिति, सबसे पहले आय, आय का मतलब गेन या लाभ की स्थिति और धन की स्थिति। तो यहाँ पर kundali में इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड, अर्थात kundali में इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड मंगल है। मंगल kundali में नेगेटिव राशि में है, नीच राशि में है, और ये 8 अगस्त तक नेगेटिव में है। 8 अगस्त के बाद में आपको फाइनेंशियल पोजीशन इंप्रूवमेंट की स्टेज पे आ जाएगी। अर्थात जो अगस्त माह, या ये बोल सकते हैं कि 22 जून 2019 से जो स्थिति चल रही है, अनसेटिस्फाइड पोजीशन चल रही है, वो 8 अगस्त के बाद में नहीं रहेगी। इसमें एक और इंप्रूवमेंट आ जाएगी कि kundali में बृहस्पति 11 अगस्त 2019 को मार्गी हो जाएंगे और मार्गी हो जाने से kundali में सेवन्थ हाउस और kundali में टेंथ हाउस, इन दोनों का लॉर्ड बृहस्पति है और बृहस्पति सिक्स हाउस में स्थित होकर के kundali में फिफ्थ, kundali में टेंथ हाउस को, kundali में ट्वेल्थ हाउस को और kundali में सेकंड हाउस को देख करके इंप्रूव कर रहा है, अर्थात वहाँ पे सिचुएशन को कंट्रोल कर रहा है। तो 11 अगस्त के बाद में वो नियंत्रण से आपको फ़ायदा होने लगेगा, इंप्रूवमेंट से आपको फ़ायदा होने लगेगा। तो 8 अगस्त से गेन आपका बढ़ जाएगा, 11 अगस्त से गेन और इंप्रूवमेंट पे या संतुष्टिप्रद होने लगेगा। जो कुछ भी सेकंड हाउस का लॉर्ड है चंद्रमा, वो तो हर सवा दो दिन में अर्थात चौपन घंटे पे बदल जाता है। तो जब जब चंद्रमा आपकी राशि से अच्छी पोजीशन पर आएगा, ठीक, अर्थात आपकी kundali में सिंह राशि पर आएगा, तुला राशि पर आएगा, धनु राशि पर आएगा, कुंभ राशि पर आएगा, मेष राशि पर जब जब भी चंद्रमा आएगा तब तब आपको फाइनेंशियली गेन होगा। अर्थात 8 अगस्त के बाद में जो आप कमोडिटी के अंदर, शेयर के अंदर, स्पेकुलेशन के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं या उसका काम करते हैं तो आपको उसमें गेन होने के चांसेज प्रबल है, गेन होने के चांसेज ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
तो धन और संपत्ति की स्थिति की जहाँ तक बात करें तो मंगल वहाँ पर नीच राशि का 8 अगस्त के बाद में मंगल बदलने से आपकी स्थिति और ज़्यादा ठीक होगी। तो साथ में 17 अगस्त को सूर्य बदल जाएंगे, सूर्य सिंह राशि में आ जाएंगे। और सूर्य सिंह राशि में आने से क्या प्रतिफल होगा इसका मैंने आपको प्रत्यक्ष रूप से एक एपिसोड बना करके अपलोड किया है, वो देखने से आपको ध्यान पड़ेगा कि सूर्य के राशि से थर्ड आ जाने पर आपको कितना इंप्रूवमेंट आएगा। अर्थात जो सिनेरियो है अगस्त का वो एकदम से बदल जाएगा। अर्थात अगर आपकी पोजीशन 100% है तो मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि 300% इंप्रूवमेंट, 300% अचीवमेंट, प्रोग्रेस की सिचुएशन आ जाएगी सिर्फ और सिर्फ अगस्त के पंद्रह, सत्रह, सत्रह अगस्त के बाद में। अर्थात 8 अगस्त से मंगल राशि परिवर्तन करेगा, वो आपके लिए बेटर आ जाएगा। 11 अगस्त को बृहस्पति मार्गी होने से वो फाइनेंशियली गेन देगा, वो फाइनेंशियली बेटर करेगा और उससे आपके वर्किंग एनवायरनमेंट में भी इंप्रूवमेंट आएगा, साथ साथ आपका दाम्पत्य जीवन भी इंप्रूवमेंट आएगा, सुखद दाम्पत्य जीवन होगा, साझेदारी का जो व्यवसाय है उसमें आपको इंप्रूवमेंट आएगा। ये सभी कुछ के साथ में 17 अगस्त 2019 को सूर्य भी सिंह राशि में आने से और इम्प्रूवमेंट आएगा। अर्थात अगस्त माह के फर्स्ट हाफ बीत जाने के बाद में आपकी दुनिया बदलने वाली है, काफ़ी कुछ आपके लिए बेटर होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट, बहुत ज़्यादा अचीवमेंट और बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस है। अब ये आपके ऊपर है कि आप इस समय का कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। टाइम मैंने बताया है, राशि आपकी है, एक राशि के 11 करोड़ लोग हैं, फिर भी ज्योतिष को जानने वाले, ज्योतिष को समझने वाले या ज्योतिष का यूज़ करने वाले लोग बहुत कम हैं और जो यूज़ करेंगे वो फ़ायदे में रहेंगे, ये बात निश्चित है। अब बात करते हैं घरेलू ज़िंदगी की। तो kundali में लग्न का मालिक अर्थात आपकी राशि का मालिक और फोर्थ हाउस अर्थात घरेलू ज़िंदगी का मालिक दोनों एक ही है, वो है बुध। और बुध कर्क राशि में अपनी शत्रु राशि में है। इस सिचुएशन में आप अपने आप से संतुष्ट नहीं हो पाएंगे, न खुद से और न और न घरेलू ज़िंदगी से। हो सकता है आपकी माताजी के स्वास्थ्य को लेकर के आपको चिंता हो और उनको जो प्रॉब्लम होगी, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी या थ्रोट इन्फेक्शन परेशान करेगा, स्किन से रिलेटेड परेशान कर सकता है। तो इन चीज़ों से आपको सावधान रहना है। जो जो बुध आपको बीमारियां दे सकता है वो बीमारियां उनको हो सकती है। और बुध सबसे ज़्यादा एलर्जी से रिलेटेड प्रॉब्लम करता है, संक्रमण अर्थात इन्फेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम करता है। आपने उस चीज़ को ज़्यादा केयरफुली हैंडल करना है। और यदि माता जी का एज बहुत ज़्यादा है, उनकी आयु बहुत ज़्यादा है, तब आपने ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसी ही स्थिति में जब एज ज़्यादा हो जाती है तो आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होने लगता है। आपके शरीर में जो भी रोग होंगे वो आप फाइटिंग नहीं कर सकते, आप, आपका शरीर खुद उनको रिपेयर नहीं कर सकता, इसलिए ज़्यादा केयर करने की जरूरत पड़ती है। अब बात करते हैं शिक्षा की।
राशि से सेकंड हाउस में आया हुआ शुक्र kundali में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट देता है, बहुत प्रोग्रेस करता है और राशि से सेकंड राशि सेकंड आया हुआ बुध भी इंप्रूवमेंट देता है। सिर्फ बुध के बारे में यह है कि बुध शत्रु राशि में है, लेकिन राशि से सेकंड बुध हमेशा गेन देता है, हमेशा प्रॉस्पेरिटी देता है। तो शुक्र की स्थिति आपके लिए बहुत अच्छी है और शुक्र आपके इस kundali में कुल ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड भी है, education का लॉर्ड भी है, साथ में एक्सपेंसेस का लॉर्ड भी है। दोनों स्थितियों में शुक्र आपको सपोर्ट करेगा। जो जो भी आर्ट के स्टूडेंट हैं, जो जो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, जो जो भी ड्रेसिंग से रिलेटेड अर्थात एक्टिंग से रिलेटेड, डांसिंग से रिलेटेड कोई भी क्रिएटिव काम कर रहे हैं, इंटीरियर डेकोरेशन से रिलेटेड काम कर रहे हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी से रिलेटेड काम कर रहे हैं, इवेंट एंड एंटरटेनमेंट से रिलेटेड काम कर रहे हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड काम कर रहे हैं, उन लोगों को टाइम पीरियड ये बहुत अच्छा गेन देने वाला है, बहुत अच्छा प्रतिफल देने वाला है। तो साथ ही साथ जो स्टूडेंट इससे रिलेटेड काम करते हैं, अर्थात जो डिज़ाइनिंग से रिलेटेड है, जो एनिमेशन का काम कर रहे हैं, एनिमेशन सीख रहे हैं, एनिमेशन की कॉलेज या स्कूल ज्वाइन की हुई है, इंस्टीट्यूट ज्वाइन की हुई है, उनके लिए बहुत अच्छा है। जो जो भी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, क्रिएटिव आर्ट से रिलेटेड स्टूडेंट है, उनका ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा जाएगा, उनको गेन भी मिलेगा, success भी मिलेगी। और जो जॉब के लिए लालायित है, जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, जॉब के लिए ठीक एफर्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, तो अगस्त महीना उनके लिए बहुत अच्छा है जॉब पाने के लिए। जो आप चाहते हैं वो जॉब भी मिल सकती है। और साथ ही साथ मैं ये भी बोलना चाहता हूं कि जो जॉब आपके लिए है एग्जैक्टली वही जॉब आपको मिलेगी। कई बार ये होता है कि आप चाहते कुछ और हैं और आपको करना कुछ और पड़ता है, तो ये टाइम पीरियड ऐसा नहीं है। और और यदि आपको कोई ऐसी जॉब नहीं मिलती है तो मेरे कहने से सिर्फ और सिर्फ 17 अगस्त को जाने दीजिएगा, वहाँ से आपकी दुनिया बदल जाएगी। जो आप चाहते हैं वो होने लगेगा, इतना विश्वास करिए। आइए अब बात करते हैं हेल्थ की। तो mithun राशि के व्यक्तियों के लिए मंगल सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड है, अर्थात रोग, कर्ज, कंपटीशन स्थान का मालिक मंगल है, जो कि kundali में इलेवंथ हाउस का भी स्वामी है और साथ ही सिक्स हाउस का भी मालिक है। तो मंगल ऑलरेडी नेगेटिव चल रहे हैं 24 सितंबर 2019 तक। तो मंगल से रिलेटेड जो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो हाई ब्लड प्रेशर से रिलेटेड बात कर सकते हैं आप, क्रोध और आवेश की बात कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो ही मंगल इन्वॉल्व होता है, वृश्चिक राशि एक रोग से संबंध रखती है, तो पथरी से रिलेटेड समस्या होने का खतरा रहता है, आशंका रहती है, तो इस ओर से आपने सावधान रहना है। साथ ही साथ सिक्स्थ हाउस में बृहस्पति है, तो बृहस्पति एंजाइम से रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है, जो पाचन क्रिया है उसको मंद कर सकता है, तो आपने अपने खान पान को, आहार व्यवहार को नियंत्रित करने का प्रयास करना है। अब बात करते हैं आपकी पर्सनल लाइफ की, दाम्पत्य सुख की, मैरिड लाइफ की। तो kundali में बृहस्पति सेवंथ हाउस का लॉर्ड होकर के रोग स्थान में है, यह स्थिति ज़्यादा दिन नहीं चलने वाली है। 5 नवंबर 2019 को बृहस्पति बदल जाएंगे और वहाँ से 20 नवंबर 2020 तक कंटिन्यू राशि सेवंत ही रहेंगे, तो वो समय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होने वाला है। ये जो समय चल रहा है ये समय टेम्परेरी है, इसलिए ज़्यादा परेशान मत होइए। जो कुछ भी आपकी पर्सनल ज़िंदगी में यदि ठीक भी नहीं चल रहा है तो 11 अगस्त के बाद में इम्प्रूवमेंट के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे। यदि आपके जीवन साथी को कोई न कोई रोग है, परेशानी है, आपका मेल जोल ठीक नहीं चल रहा है, एडजस्टमेंट ठीक नहीं चल रहा है, आपस में कटुता बढ़ी हुई है, वो भी 11 अगस्त के बाद में मेल्ट होने लगेगी। आप थोड़ा सा प्रयास कीजिए, थोड़ा सा मुस्कुरा करके बात कीजिए, थोड़ा सा अपनापन दिखाइए, ये प्रॉब्लम जो भी कटुता की है, वैचारिक मतभेद की है, वो निकल जाएगी, ये बात पक्की है। और आगे आने वाला समय बहुत अच्छा है, ये बात मैं आपको आज एडवांस में बता रहा हूँ। जो साझेदारी का व्यवसाय कर रहे हैं, जो मिलजुल करके कोई काम कर रहे हैं, ऐसा कोई प्रोजेक्ट है जिसमें बहुत से लोग मिल करके काम कर रहे हैं, चाहे वो फ्रेंड्स हैं और चाहे वो एक ही एक ही काम के प्रोफेशनल पर्सनस हैं, तो भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये समय आपके लिए संघर्ष का है, लेकिन इस संघर्ष में भी आपकी जीत होने वाली, इस संघर्ष में भी आपको गेन होने वाला है, क्योंकि बृहस्पति अंततः अपनी मूल त्रिकोण राशि की ओर बढ़ेगा, मार्गी होते ही वो इंप्रूवमेंट देना स्टार्ट करेगा और बृहस्पति की राशि कुंडली में टेंथ हाउस पर है। बृहस्पति की दृष्टि इस कुंडली में सेकंड हाउस पर, सेकंड हाउस का मतलब धन और संपत्ति भी है, तो, तो टेंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस यदि दोनों ही हैं, इसका मतलब काम धंधा भी बढ़ेगा, एक्सपेंसेस भी होंगे, तो उस चीज़ से घबराने की जरूरत नहीं एक्सपेंसेस से, क्योंकि कई भी बहुत सी बार हमको काम बढ़ाने के लिए एक्सपेंसेस करने पड़ते हैं और जो एक्सपेंसेस के बारे में ज़्यादा सोचता है वो आगे व्यक्ति काम नहीं कर सकता है। तो सबसे पहले हमेशा आपको अपनी रेवेन्यू जनरेट करने के बारे में सोचना है, न कि सेविंग के बारे में। ये प्रिंसिपल हमेशा काम आता है। अब बात करते हैं वर्किंग एनवायरनमेंट की। तो जहाँ तक भाग्य का सवाल है, भाग्य का अधिपति शनि अपने से इलेवेंथ हाउस में है, वो आपको सपोर्ट कर रहा है, अर्थात भाग्य आपके साथ में है और जिसके साथ में भाग्य है वो जो चाहे वो सब कुछ कर सकता है। बस शर्त एक ही है, इलीगल नहीं होना चाहिए, खराब नहीं होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए, समाज का विरोधी नहीं होना चाहिए और हमारे देश के हित के विरोधी नहीं होना चाहिए। जो देश हित की बात करेगा वो सबका प्रिय बनेगा और जो देशद्रोह की बात करेगा उसको हमारे देश में जगह नहीं है, ये बात पक्की है। तो यदि आप समाज की भलाई के लिए कोई भी काम करेंगे तो ये टाइम पीरियड आपको आपको साथ देगा, क्योंकि भाग्य आपके साथ में है और शनि जैसा ग्रह यदि आपको सपोर्ट करता है तो मैं ये कह सकता हूं कि आप सब कुछ पा सकते हैं। जो भी आपका काम है, वर्किंग एनवायरनमेंट आपको सपोर्ट करेगा। और finance से रिलेटेड जो आदमी काम कर रहे हैं, जिनका काम या जिनका बिजनेस ही finance से रिलेटेड है, education से रिलेटेड है, कंसल्टेंसी से रिलेटेड है या ट्रेनिंग से रिलेटेड है, यूटेंसिल से रिलेटेड है, कन्फेक्शनरी आइटम से रिलेटेड है, वो लोग आने वाले समय में बहुत ज़्यादा गेन करने वाले हैं।
अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की। तो जो लोग ट्रैवलिंग का ही काम करते हैं या ट्रैवलिंग ही उनके जीवन का हिस्सा है, उनको ट्रैवलिंग में इस समय आनंद मिलने वाला है, उनको ट्रैवलिंग से गेन होने वाला है, success मिलने वाली है और बहुत ही प्लेजर आपकी ट्रिप होने वाली है। और जो लोग इस समय कोई प्लान कर रहे हैं एब्रॉड घूमने का, तो उन लोगों को भी बहुत अच्छी डील मिल सकती है, बहुत अच्छे ढंग से उनकी यात्रा हो सकती है, यात्रा में उनको बहुत मज़ा आएगा। अब बात करते हैं उपायों की। तो जो आपको उपाय करने हैं वो सबसे पहले आपको उपाय करने हैं बृहस्पति के। तो बृहस्पति के उपाय क्या कर सकते हैं? तो बृहस्पति के लिए रोजाना विष्णु सहस्त्र नाम या विष्णु चालीसा का पाठ करें, और नहीं तो विष्णु का मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय, उस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जाप कितना करना है ये संख्या निश्चित नहीं करनी है। मेरा ये मानना है कि भगवान के सामने जाकर के हिसाब किताब नहीं करना है। आप कॉन्टैक्ट नहीं लिया हुआ है भगवान से मैं आपका इतना मंत्र जाप करूंगा आप और आप मेरा ये काम करेंगे। आपने भक्ति के वशीभूत आपको उसका बन जाना है, इसलिए उनका नाम ले रहे हैं, और नाम लेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। हिसाब किताब नहीं रखना है, कितनी माला जपी उसका ठीक, आप हिसाब किताब छोड़ दीजिए। आप सिर्फ और सिर्फ उस प्रभु की शरण में चली जाइए कि मेरे को ये समस्या है, आप मुझे राह दिखाइए, और आपको क्या चाहिए, सिर्फ यही कुछ मांगना है। और एक चीज़ और मांगिए, हमेशा भगवान से मांगनी है, तो मेरा कितना भी खराब समय आए मेरी बुद्धि सही रहनी चाहिए, मेरी बुद्धि खराब नहीं होनी चाहिए। अगर बुद्धि सही है तो व्यक्ति कुछ भी खराब नहीं करेगा, समाज विरोधी कुछ भी नहीं करेगा, न खुद के परिवार के अहित करने के सोचेगा और न खुद अपने चरित्र को खराब करेगा। तो बृहस्पति के उपाय करने से आपकी लाइफ में आपकी घर गृहस्थी भी ठीक चलेगी, आपका वर्किंग एनवायरनमेंट भी, अर्थात जहां आप जॉब करते हैं वहां भी सब लोग आपका सपोर्ट करेंगे, कुछ अहित नहीं हो पाएगा। यदि कुछ आपको सुना भी दिया तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। सेकंड उपाय कुछ करना है तो आपने बुध का करना है कि आपकी राशि का अधिपति ही बुध, इस समय जो स्थिति चल रही है वो स्थिति नेगेटिव है। 26 अगस्त को बुध आपकी राशि अर्थात कर्क राशि से बदल जाएगा, देन वो आपको सपोर्ट करेगा। उसके बाद में जो स्थिति होगी, राशि से फोर्थ आया हुआ बुध वो सबसे ज़्यादा बेटर गेन देगा, वो सपोर्ट करेगा। तो समय समय पर मैं हर ग्रह का एपिसोड बना करके आपको दे ही रहा हूँ, आपको बता ही रहा हूँ, और आपको सिर्फ जान करके उस एपिसोड को देख करके जानना है कि क्या कुछ होने वाला है। और, और यदि गलत होने वाला है तो आप अपने आप को सेफ साइड में लाइए, उस डेट को नोट करके रखिए, और अच्छा होने वाला है तो मेहनत ज़्यादा कीजिए। तो ये बात थी उपायों की। और जो उपाय कर सकते हैं, हर बुधवार को हरी वस्तुओं का दान दे सकते हैं, गणपति की पूजा उपासना कर सकते हैं, गणपति का संकटनाशन स्तोत्र का मंत्र जाप कर सकते हैं। और जो आपकी राशि है उस राशि का अधिपति ही बुध है, उस राशि का अधिपति गणपति है, तो गणपति का कवच आप धारण कर सकते हैं, अष्टविनायक कवच, अर्थात जो बुद्धि के मालिक हैं, जो रिद्धि सिद्धि के मालिक हैं, जो शुभ लाभ के मालिक हैं, उसको आप धारण कर लें, तब आपकी ज़िंदगी में भी ये सब कुछ मिलने लग जाए, ये सब कुछ आपको प्राप्त होने लग जाए।
एक बात और है कि यदि कोई भी रत्न पहनना है तो रत्न अपनी जन्म kundali के आधार पर पहनना चाहिए। राशि का मतलब ये नहीं है कि राशि का रत्न धारण करना है। जो आपकी राशि है तो इसका मतलब ये है कि जिसकी वृश्चिक राशि है वो सब के सब लोग यदि जहाँ पे चंद्रमा नीच राशि का है उसी को धारण कर लेंगे तब क्या होगा, तो समस्याएं खड़ी हो जाएगी। इसलिए रत्न धारण करने में बहुत ज़्यादा सावधानी, बहुत ज़्यादा सतर्कता बरतनी है। किसी ने कुछ कह दिया, किसी से कुछ सुन लिया, कहीं कुछ पढ़ लिया और अपने आप ही रत्न धारण कर लिया, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि रत्न अमृत भी है और जहर भी है। जो आपको सूट कर जाएगा वो आपके लिए अमृत है और जो आपको नेगेटिव हो गया वो आपके लिए विष बराबर है। और सब इस सेंटेंस के आधार पर मैंने 250 पेज की एक किताब पूरी लिखी है, रत्न अमृत भी और जहर भी, ये उसका नाम है। आप ये किताब घर बैठे मंगा सकते हैं, ठीक, चाहे तो इंटरनेट पे ढूंढिए और ठीक, यदि नहीं मिले तो संपर्क कीजिए। हम आपकी सहायता करने के लिए सदैव बैठे हैं, तत्पर हैं और आपको कभी भी आपको अप्रोच करने से मायूसी नहीं होगी कि मेरा काम नहीं हुआ, ऐसा कभी आपको नहीं मिलेगा। खैर आज इतना ही। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिए और अगस्त माह आप बहुत अच्छे ढंग से, बहुत प्रसन्नतापूर्वक अचीवमेंट प्रोग्रेस के साथ में व्यतीत करें। यही मेरी शुभेच्छा है, यही मेरी कामना है। बस, नमस्कार।